ये है 2023 वाली बजाज की Dominar 250 सीसी का ब्लैक एंड सिल्वर कलर। इस बाइक में क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, माइलेज, टॉप स्पीड कितनी मिलती है, नई प्राइस क्या है, क्या ये बाइक आपको 250 सीसी की कैटेगरी में लेना वैल्यू फॉर मनी है, सारी जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं बाइक के फ्रंट लुक से। तो जैसा कि इसमें आपको जो मिरर मिलते हैं वो आपको 400 वाला ही देखने को मिल जाते हैं, जो कि बिल्ड क्वालिटी में काफ़ी मजबूत हैं। और ऊपर में आपको छोटा सा यहाँ पर आपको विंडशील्ड मिलता है, यहाँ पर नंबर प्लेट लगेगी। जबकि 400 वाले टूरिंग मॉडल में आपको बड़ा सा विंडशील्ड मिल जाता है ट्रांसपेरेंट वाला, और इसमें आपको मिल जाते हैं एलईडी वाले टर्न इंडिकेटर। हैजार्ड इसमें आपको नहीं मिलता है। हेडलाइट की अगर हम बात करें तो साइड बाई साइड और बीच में भी आपको स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का पूरा का पूरा सेटअप मिलता है। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा डीआरएल वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेंगे। जैसा कि एक नेकेड बाइक है, अगर आप इसको साइड से भी देखेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिश और पूरा का पूरा जो वाइजर है वो थोड़ा सा यूनिक और स्टाइलिश है। बाकी 37 mm डायमीटर के यूएसडी फॉर्क मिल जाते हैं सिल्वर कलर के। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ग्लॉसी ब्लैक, पीछे में आपको मैट ब्लैक कलर मिलता है। ड्यूअल टोन फिनिश का मडगार्ड मिलता है। प्लास्टिक बॉडी में 300 mm की डिस्क मिल जाती है, जिसमें आपको बाइब्रेक के कैलिपर मिल जाते हैं। आगे वाला जो टायर है वो 100 बाई एट्टी सेक्शन का मिलता है और इसके आगे में 17 इंच का ब्लैक कलर का एलॉय व्हील दिया गया है और इसमें आपको मिल जाता है सिंगल हॉर्न। और ये जो बड़ा सा रेडिएटर आप देख रहे हैं ये आपको मिलता है पूरा का पूरा लिक्विड कूल्ड सिस्टम के साथ, जिसमें कूलेंट को डाला जाता है। और यहाँ पर आपको क्रैश गार्ड मिलता है। कंपनी फिटेड गियर की अगर हम बात करें तो इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स का सेटअप मिलता है, छः गियर मिल जाते हैं, साइड स्टैंड मिल जाता है। इसमें आपको मेन स्टैंड कंपनी लगाकर नहीं देती है। बाकी जो फुट पैक्स हैं वो थोड़े से पीछे की तरफ हैं। ये है बाइक के एडजस्टेबल फुट पैक्स का पूरा का पूरा बेस और यहाँ भी आपको एल्यूमिनियम के एडजस्टेबल फुट पैक्स और कंपनी फिटेड साड़ी गार्ड मिलता है, ओपन चैन सेट कवर मिलता है। अगर आप इस बाइक को सिंगल या डबल पर्सन चलाते हैं तो यहाँ से आप टायर के प्रेशर को चेकआउट कर सकते हैं। सीट कंफर्ट की अगर हम बात करें तो लंबी चौड़ी यहाँ पर आपको सीट मिल जाती है जो कि स्प्लिट में है। कुशन वगैरह भी काफ़ी सॉफ्ट है और इसमें आपको मिल जाती है 800 mm की सीट हाइट, जो कि साढ़े पाँच फीट के लिए काफ़ी कंफर्टेबल है। D250 की ब्रांडिंग मिलती है थ्री डी क्रोम में और पीछे में आपको मिल जाते हैं स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल दोस्तों अगर आप इसमें, और पीछे में स्प्लिट वाली एलईडी टेललाइट मिल जाती हैं, एलईडी वाले ही इंडिकेटर मिल जाते हैं। ये है इसका पीछे वाला मडगार्ड। अगर आप Dominar 400 सीसी लेते हैं तो इसमें आपको बड़ा सा ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास मिलता है। पीछे में आपको मिल जाता है टूरिंग के लिए बड़ा सा कैरियर प्लस बैक स्टॉपर, जिसको आप टूरिंग में यूज कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस एक्सेसरीज को आप 250 वाली इस Dominar में भी अलग से पैसे देकर इंस्टॉल करा सकते हैं। पेट्रोल टंकी के ऊपर में Dominar का यहाँ पर थ्री डी क्रोम में लोगो है, सिल्वर कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं। अगर आप इसके कलर को गौर से देखेंगे तो थोड़ा सा चमकीलापन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको टैंक पैड मिलता है और टंकी यहाँ पर आपको 13 लीटर की मिलती है और यहाँ पर आपको थोड़े से सिल्वर कलर मिलता है मैट फिनिश में। नीचे वाला जो हिस्सा है वो थोड़ा सा एरोडायनामिक है।
और ये है फ्यूल टैंक का कैप और ऊपर में छोटी सी डिस्प्ले है जिसमें एबीएस साइड स्टैंड बजाज और इंजन टेम्परेचर और लो बैटरी और चेक इंजन की लाइट दी गई है। बाइक की जो हैंडल बार है वो आपको मिलती है एकदम नॉर्मल, जो कि क्लिप ऑन बार में नहीं आती है। इसमें आपको रिवर्स एलसीडी डिस्प्ले मिल जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं ब्लू कलर में। और यहाँ पर आपको फ्यूल गेज मिल जाता है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, ऊपर में घड़ी मिल जाती है और यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर मिलता है, ओडोमीटर मीटर मिल जाता है। इसमें आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर नहीं मिलता है, जो सिर्फ आपको Dominar 400 सीसी में दिया जाता है। बाकी इसमें आपको रियल एवरेज इंडिकेटर भी नहीं मिलता है, जो सिर्फ आपको Dominar 400 सीसी में दिया जाता है। और इसका जो mileage है वो 30 से 35 का रहने वाला है एक लीटर पेट्रोल में। टॉप स्पीड 145 चली जाती है। नीचे में कुछ इंडिकेशन की लाइट है। बाकी जो मिरर आप देख ही सकते हैं, यहाँ पर आपको पासिंग, अपर डिपर और इंडिकेटर, इसमें आपको स्विच जो है वो ब्लू कलर की लाइट के साथ जलते हुए दिखाई देते हैं। बाकी आप देख सकते हैं मिरर में काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको प्रॉपर व्यू वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पर आपको इंजन के सेल्फ स्टार्ट, सबसे पहले एग्जॉस्ट के साउंड को चेकआउट करा देता हूँ। तो आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। स्पार पेरीमीटर फ्रेम दिया गया है। बाकी यहाँ पर आपको जो पैनल हैं ये भी आपको फाइबर बॉडी के मिलते हैं। ट्विन बैरल यहाँ पर आपको एग्जॉस्ट मिल जाता है। पूरा का पूरा ये जो बाइक है, ये जो साइलेंसर है, पूरी की पूरी लोहा लाट बाइक है, काफ़ी वजनी बाइक आप इसको मान सकते हैं। एमआरएफ के टायर आपको पीछे में मिलते हैं। और दूसरी बात यह है कि ये जो टायर हैं वो नॉर्मल मिलते हैं, 130 70 17 प्रोफाइल का यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, जबकि Dominar में आगे और पीछे में रेडियल टायर मिलते हैं। 230 mm की डिस्क मिलती है। इसका जो पीछे वाला टायर है वो 130 mm का है। बाकी यहाँ पर आपको मिलता है multi step adjustable monoshock with nitrox वाला सस्पेंशन का सेटअप, जिसमें 110 mm का व्हील स्ट्रोक दिया गया है। और जबकि अगर आप Dominar 400 लेते हैं तो इसमें आपको डायमंड कट वाले यहाँ पर आपको एलो व्हील मिल जाते हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक और स्टाइलिश हैं। और ये वाला है Dominar 400 सीसी का टायर, जो कि 150 60 आर 17 का है। इसकी चौड़ाई है 150 mm की, जो कि 20 mm चौड़ा मिल जाता है Dominar 250 सीसी इस बाइक के मुकाबले। दोस्तों फुटपैक्स की बात करें तो थोड़े से पीछे की तरफ आपको फुटपैक्स मिलते हैं। राइडिंग पोजीशन स्पोर्टी मिलती है। यहाँ पर दिया इसका इंजन गार्ड जो कि फाइबर में है। DTSI twin spark यहाँ पर आपको ब्रांडिंग मिलती है, जैसा कि ये DTSI वाला इंजन है। दो स्पार्क प्लग दिए जाते हैं। यहाँ पर दिया है इसका कूलेंट का बॉक्स और ये है इसका रेडिएटर सिस्टम। इसमें दिया है 248.7 सीसी का single cylinder liquid cooled 4 stroke 4 valve DTSI twin spark FI engine, जो 27 PS की मैक्स पावर देता है 8500 RPM पर और 23.5 NM का टॉर्क जनरेट करता है 6500 RPM पर। 6 स्पीड गियर बॉक्स मिलता है। बाइक का जो इंजन है वो काफ़ी रिफाइन है, जैसा कि एक टूरिंग बाइक है तो आप इसको लॉन्ग राइड में यूज कर सकते हैं। अगर आप इसमें गली नुक्कड़ में चलाते हैं तो ये थोड़ी सी आपको दिक्कत कर सकती है वजन के हिसाब से।
तो प्राइस की बात करें तो Dominar 250 सीसी की एक्स शोरूम कीमत है एक लाख बयासी हज़ार सात सौ रुपये, ऑन रोड कीमत है दो लाख सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। ये है Dominar 400 सीसी, इसकी एक्स शोरूम कीमत है दो लाख तीस हज़ार सात सौ तीस रुपये, ऑन रोड कीमत है दो लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। ये है बजाज पल्सर 150 जो कि एक लाख चालीस हज़ार के अप्रॉक्स में मिल जाती है सिंगल सीट में। और ये है बजाज की P one fifty, अब इस पर तीन हज़ार का डिस्काउंट है दोस्तों। अगर आप इनमें से कोई भी बाइक खरीदना चाहते हैं तो रोल्टा Bajaj Baguihati VIP road Kolkata showroom में विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये सारी बाइक अवेलेबल हो जाएंगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करें और Dev Mtr channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank.